17 मार्च 2021 के current affairs देखेंगे हम इस लेक्चर में। उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन लास्ट में करेंगे रोज़ की तरह, जो कुछ current affairs पे और स्टैटिक पोर्शन पे बेस्ड होंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। फर्स्ट टॉपिक है Baralacha Pass, ये अभी न्यूज़ में है, इसे देखेंगे कहाँ पे है इसकी location. SIPRI report on arms import and export, SIPRI ने अभी एक रिपोर्ट दी है, SIPRI क्या है, क्या रिपोर्ट दी है, पूरा डिटेल से देखेंगे। Adani Ports to develop container terminal in Sri Lanka, ये Sri Lanka Sri Lanka में एक container terminal डेवलप कर रहा है अदानी पोर्ट। तो ये देखेंगे क्या है, कौन सा ग्रुप है, अदानी ग्रुप है जो इंडिया का, वो क्या डेवलप कर रहा है और क्यों न्यूज़ में है। National Institute of Food Technology Entrepreneurship and Management Bill 2019, 2019 का ये बिल है जी, ये अभी न्यूज़ में है, किस लिए है ये अभी इसे देखेंगे। Project RE-HAB अभी न्यूज़ में है, Reducing Elephant-Human Attacks using Bees, इसे डिटेल से पढ़ेंगे। National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2021, ये अभी लोकसभा में प्रेजेंट किया गया है ये बिल, तो इसे देखेंगे पूरा डिटेल से, क्या प्रोविज़न है, क्या फीचर्स हैं इसके। NOTA न्यूज़ में अभी None Of The Above, ये क्या है पूरा डिटेल से पढ़ेंगे इसके बारे में। National Cyclone Risk Mitigation Project, ये न्यूज़ में है रिसेंटली, अभी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, इसे देखेंगे। National Population Register, ये एनपीआर पहले भी हम कई बार पढ़ चुके हैं इसे, और कई ये तो कई सालों से न्यूज़ में है, तो अभी भी न्यूज़ में किस लिए है, कुछ बदलाव चेंजेस किए हैं इसमें, देखेंगे ये भी। Kathakali Maestro Guru Chemancheri Kunhiraman Nair, ये न्यूज़ में है, किस लिए अभी देखेंगे, और कथकली क्या है इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, और क्लासिकल डांस के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे हम डिटेल से। Kenya-Somalia Dispute, अभी केन्या और सोमालिया है जो ये कंट्रीज़ हैं, केन्या और सोमालिया अफ्रीकन कंट्रीज हैं, इनके रिगार्डिंग क्या डिस्प्यूट है इनके इनके बीच में, तो ये पूरा डिटेल से पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट टॉपिक, Baralacha Pass. पास का मतलब होता है जी, हिंदी में बोलते हैं दर्रा। दर्रा मतलब पास क्या होता है, ऐसे होता है जैसे मान लो कोई माउंटेन है जी, माउंटेन के बीच में नेचुरली कोई ऐसी जगह है, मान लो इस माउंटेन के बीच में ऐसी जगह हो कि थोड़ा निकलने के लिए एक रास्ता सा बन जाए बीच में, मतलब इस एक इस प्लेस से यहाँ पे जो माउंटेन का ये इधर की साइड है, एक साइड से दूसरी साइड में जाने के लिए रास्ता, उसे ही पास बोलते हैं। ये अभी न्यूज़ में इसलिए जी इस पर अभी वर्क चल रहा है। और ये Baralacha Pass है कहाँ पे, ये ये देखो जी, ये दिखाई दे रहा है आपको Baralacha Pass, ये हिमाचल को कनेक्ट करता है लद्दाख से। इसे अब डिटेल में देखते हैं, आपने लोकेशन देख ली। ये for the first time ever Border Road Organisation has started work on reopening Baralacha Baralacha Pass. Border Road Organisation है जी, इसने पहली बार जो Baralacha Pass है उसको स्टार्ट करने के लिए, रीओपन करने के लिए वर्क स्टार्ट कर दिया है। ये हिमाचल प्रदेश में है, जो लद्दाख को लेह से जोड़ता, मतलब लेह है जो लद्दाख में, उसको जोड़ता है हिमाचल प्रदेश से। और ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन क्या है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करती है, रक्षा मंत्रालय के अंदर। जैसे हमारे ये बॉर्डर है ना, यहाँ पे इंडिया का बॉर्डर है, ये वाला, ये वाला, ये लैंड बॉर्डर है, तो इसके बॉर्डर के अलोंग जो भी रोड बनाते हैं ना, वो ऑर्गेनाइजेशन बी आर ओ ही बनाती है। बॉर्डर रोड, ये border road organisation B R O बनाती है, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करती है। लेकिन और नेशनल हाईवेज वगैरह पूरी कंट्री में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनाती है? National highway authority of India, जो ministry of road and transport के अंडर काम करती है। लेकिन बॉर्डर रोड कौन बनाती है? ये बी आर ओ। तो इसने ही स्टार्ट किया जी इस पे वर्क Baralacha Pass पे। ये हाउ हाई माउंटेन पास है जो जास्कर रेंज पे, जास्कर की पहाड़ियाँ जी उस पे है ये Baralacha Pass. तो ये भी याद रखना कौन सी रेंज पे, कौन सी पहाड़ी पे। ये लाहौल डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश में, उसको लद्दाख की लेह डिस्ट्रिक्ट से कनेक्ट करता है। और जो लेह मनाली हाईवे है यहाँ पे, उसके पास ये सिचुएटेड है। पास जो ये Baralacha Pass है, ये वाटर डिवाइड है बिटवीन द भागा रिवर और यूनाम रिवर। वाटर डिवाइड का मतलब है जी, मान लो ये भागा रिवर फ्लो कर रही है यहाँ से और ये यूनम रिवर फ्लो कर रही है, इन दोनों के बीच में ये डिवाइड करता है जी इन्हें, इधर भागा रिवर चली गई, इधर यूनाम रिवर, तो ये वाटर डिवाइड इसे बोलते हैं। बीच में कोई जगह होती है जो मतलब दो रिवर को इधर उधर उनके वाटर को डिस्ट्रीब्यूट करती है दोनों साइड। तो इतना ही था इसमें, चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है जी SIPRI report on arms import and export. एक रिपोर्ट जारी किया जी, रिलीज की है अभी। ये स्वीडिश थिंक टैंक है जी, स्वीडिश का मतलब है स्वीडन, स्वीडन का ये एक थिंक टैंक है SIPRI. ये Stockholm International Peace Research Institute, ये इसकी फुल फॉर्म है। स्टॉकहोम में इसका हेडक्वार्टर है जी, मुख्यालय स्टॉकहोम में है ये। स्टॉकहोम स्वीडन की ही कैपिटल है। तो इसने एक रिपोर्ट रिलीज की है अभी। उस रिपोर्ट में क्या आया है कि इंडिया सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है आर्म का। आर्म का मतलब होता है जी हथियार, वीपन्स, जैसे बंदूक वगैरह या फिर आपने मिसाइल्स वगैरह, इक्विपमेंट, किस कोई सी डिफेंस के इक्विपमेंट आप इंपोर्ट करते हो, आयात करते हो दूसरी कंट्री से। तो इंडिया पूरे वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे है जी। फर्स्ट नंबर पे सबसे ज़्यादा किसने इंपोर्ट किए हैं हथियार, आर्म्स वगैरह? सऊदी अरब में, सऊदी अरब के बाद इंडिया में। और 2011-15 में देखें तो USA second largest arm supplier था इंडिया के लिए, मतलब सबसे ज़्यादा मंगाता था, आ, मतलब इंडिया सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किससे करता था? यूएस, रसिया से। रसिया लार्जेस्ट आर्म सप्लायर था इंडिया के लिए 2011-15 में, और यूएस सेकंड नंबर पे। लेकिन 2016-20 में यूएस फोर्थ नंबर पे चला गया है, फोर्थ नंबर पे, क्योंकि 46% लोअर हो गया जी प्रीवियस फाइव ईयर में यूएसए का जो कंट्रीब्यूशन था, जो इंडिया यूएसए से इंपोर्ट करता था। कहने का मतलब ये है, अभी जो फिलहाल की सिचुएशन है 2016 से 20 तक, सबसे लार्जेस्ट सप्लायर कौन है? रसिया। रसिया सबसे ज़्यादा इंडिया को आर्म देता है, हथियार देता है। सबसे ज़्यादा इंपोर्ट कहाँ से करता है? रसिया से, फिर फ्रांस से, फिर इसराइल से और चौथे नंबर पे जी अमेरिका। तो ये चीज़ आपको बस याद रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट पे। ये स्टेटमेंट में पूछा भी जा सकता है कि सबसे ज़्यादा 2016-20 में आर्म सप्लायर कौन है इंडिया के लिए? सबसे ज़्यादा बड़ा लार्जेस्ट सप्लायर है जी रसिया। सबसे ज़्यादा हम रसिया से मंगाते हैं, फिर फ्रांस, इसराइल और फिर यूएसए। ये याद रखना आपको। नेक्स्ट है जी Adani port to develop container terminal in Sri Lanka. Sri Lanka में क्या है जी, अदानी ग्रुप है अपना, एक कंपनी है इसकी इंडिया में, Adani port special economic zones limited. ये क्या है अदानी ग्रुप फर्म, Sri Lanka से इसे लेटर ऑफ इंटेंट मिल गया। Letter of, letter of intent का मतलब होता है जी एक तरह से एग्रीमेंट होता है जी, ये कोई बिजनेस करने के लिए जो एग्रीमेंट होता है कि कोई गवर्नमेंट परमिशन दे देती है, उसे बोलते हैं लेटर ऑफ इंटेंट। तो श्रीलंकन गवर्नमेंट ने अभी दे दिया अदानी ग्रुप को, ये वहाँ पे डेवलप करेगा Sri Lanka में। Sri Lanka में कहाँ पे? कोलंबो में वेस्ट container terminal. ये वेस्ट container terminal ये पोर्ट को ही बोलते हैं, यहाँ पे बंदरगाह, एक तरह से पोर्ट बंदरगाह। ये देख रहे हो आप समुद्र के पास, ये डेवलप कर रहा है जी अदानी ग्रुप, जो आपको दिखाई दे रहा है समुद्र में, तो इसे डेवलप कर रहा है। ये build operate and transfer basis पे डेवलप की जाएगी। ये build B O T, build operate, इसे बी ओ टी बोलते हैं, बॉट शॉर्टकट में। ये पीपीपी मॉडल है जी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बहुत सारी कैटेगरी होती, होती हैं, उसमें से एक है बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर। इसका क्या मतलब है? मतलब ये है जी, इसमें क्या करते हैं, किसी प्राइवेट ग्रुप को कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए दे देते हैं। जैसे मान लो जी ये अभी अदानी ग्रुप है, Sri Lanka की गवर्नमेंट ने दे दिया इसे बिल्ड करने के लिए। अब वेस्ट टर्मिनल है जो ये container terminal, अब अदानी ग्रुप डेवलप करेगा यानी कि बिल्ड करेगा, फिर ऑपरेट करेगा कितने साल तक के लिए, 35 ईयर का पीरियड दिया जिसे। तो इसमें यही होता है बीओटी मॉडल में कि एक ग्रुप उसे बनाता है, ऑपरेट करता है कुछ सालों तक जितना एग्रीमेंट में लिखा होता है, और फिर उसे ट्रांसफ़र कर देता है। ठीक है, मतलब ट्रांसफ़र उतने साल के बाद, क्योंकि वो अपना जो भी प्रॉफिट कमा लिया होता है फिर वापस कर देता है। इसमें भी क्या होगा, अदानी ग्रुप 35 ईयर तक इसे ऑपरेट करेगा, पहले बिल्ड भी वही करेगा, ऑपरेट 35 ईयर तक करेगा और फिर श्रीलंकन गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र कर देगा। ये लो जी भाई साहब आपका पोर्ट जो कंटेनर है ये अब आप संभालो, हमने अपना प्रॉफिट कमा लिया। तो इसकी लेंथ कितनी होगी वेस्ट container terminal की, 1400 मीटर होगी और 20 मीटर डेप्थ का होगा जी ये यहाँ पे। तो बस इतना ही याद रखना, इसमें कार्गो हैंडलिंग के लिए यूज़ होगा। कार्गो का मतलब है जी ये जो सामान आता है ना समुद्र के जरिए, वहाँ पे कार्गो बोलते हैं, कार्गो सामान कोई, गुड्स सर्विस गुड्स वगैरह। चलते हैं नेक्स्ट पे। National Institute of Food Technology Entrepreneurship and Management Bill 2019। ये 2019 का बिल है जी। बिल का मतलब आप जानते हो क्या बोलते हैं, विधेयक बोलते हैं, विधेयक हिंदी में विधेयक। एक होता है जी अध्यादेश, वो होता है ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस वो अध्यादेश, इसको विधेयक बोलते हैं। और जब कोई कानून बन जाता है वो बोलते हैं एक्ट, उसको बोलते हैं अधिनियम। तो ये बिल है जी 2019 का। किस लिए बिल है? ये राज्यसभा ने अभी पास किया है, इसलिए न्यूज़ में है ये बिल को राज्यसभा ने पास कर दिया है। नेशनल टेक्नोलॉजी, ये National Institute of Food Technology Entrepreneurship and Management Bill.
इसको अभी पास कर दिया है। ये क्या करता है, ये इंडिया में दो इंस्टीट्यूट है फूड टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट, उनको क्या है नेशनल इंपॉर्टेंस का स्टेटस देता है। ये नेशनल इंपॉर्टेंस का मतलब है जी राष्ट्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये जो इंस्टीट्यूट है, तो इन्हें क्या है नेशनल इंपॉर्टेंस का स्टेटस देता है। कौन कौन से इंस्टीट्यूट है, एक हरियाणा का कुंडली है जी, और एक तमिलनाडु में थंजावुर में है ये इंस्टीट्यूट। ये फूड टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है दो। हरियाणा में कहाँ पे, कुंडली में। कुंडली कहाँ पे, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में, और थंजावुर डिस्ट्रिक्ट में है जी, ये कहाँ पे है, तमिलनाडु में। तो ये दो इंस्टीट्यूट कहाँ कहाँ पे याद रखने हैं। ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे जी, ये बिल है जो क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, these institute in terms of providing instruction, research, knowledge dissemination in the field of food science and technology. ये फूड साइंस टेक्नोलॉजी में रिसर्च वगैरह करेंगे जी, यहाँ पे इनोवेशन करेंगे, मतलब नॉलेज को स्प्रेड करेंगे। डिसेमिनेशन का मतलब होता है स्प्रेड, फैलाना, कि फूड टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग ये इंस्टीट्यूट रिसर्च वगैरह करेंगे, इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन करेंगे। Bill also provide a board of governor. इस बिल में इन इंस्टीट्यूट के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नर है जी, जो as a principal executive body काम करेगी, और इसके पास एक काउंसिल भी होगी जी। जो दो इंस्टीट्यूट होंगे ना, उनमें एक बोर्ड ऑफ गवर्नर होगा जो मुख्य प्रिंसिपल एग्जीक्यूटिव बॉडी की तरह काम करेगा, और एक काउंसिल होगी जो सारी जो एक्टिविटीज़ होंगी इन उनको क्या है इंटरेक्शन करेगी, कोऑर्डिनेशन करेगी for the performance of improvement, मतलब काउंसिल इंप्रूवमेंट के लिए काम करेगी। तो दो बॉडी होंगी इसके अंदर, बोर्ड ऑफ गवर्नर और काउंसिल। इन इंस्टीट्यूट के अंदर की बात हो रही है जी, जो कुंडली में होगा, एक हरियाणा में और एक तमिलनाडु के थंजावुर में। तो बस चलते हैं जी नेक्स्ट पे, इतना ही था इसमें। Project RE-HAB, ये क्या है, रिहैब का फुल फॉर्म है reducing elephant human attacks using bees. Bees का मतलब होता है मधुमक्खी। शहद तो खाया होगा, होगा आपने, हनी, जो हनी बनाती है उन्हीं को बी बोलते हैं, मधुमक्खी जानते ही होंगे। तो क्या है, अभी फॉरेस्ट एरिया आ जाए, फॉरेस्ट एरियाज में क्या होता है, जैसे मान लो ये फॉरेस्ट है जी, यहाँ पे फॉरेस्ट है और इधर ह्यूमन हैबिटेशन है, घर वगैरह बने हुए हैं फॉरेस्ट के अराउंड। तो क्या है, यहाँ पे जंगली जानवर आते हैं ना, जैसे हाथी आ गया, जैसे एलिफेंट, स्पेशली ये एलिफेंट के लिए, एलिफेंट आते हैं तो घरों को नुकसान पहुँचा देते हैं और ह्यूमंस वगैरह को नुकसान पहुँचा देते हैं। तो ये कॉन्फ्लिक्ट ना हो ह्यूमन और एलिफेंट में, इसके लिए इसे प्रिवेंट करने के लिए, बचाने के लिए ही ये स्टेप लिया गया है रिहैब। तो इसमें Project RE-HAB में करेंगे क्या, देखो जी, ये Khadi and village industries commission का इनिशिएटिव है। जो के वी आई सी है, ये के वी आई सी, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जी। स्टैट्यूटरी बॉडी बहुत बार हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में, अब तक तो आपको याद होना चाहिए था ये। इसके लिए एक एक्ट बनाया जी 1956 में, 1956 में, इसी नाम से Khadi and village industries commission act 1956। तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी होगी, एक्ट के थ्रू बनाई है, मतलब सांविधिक संस्था। अगर कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा बनाई गई थी तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो जाती।
लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी कोई प्रोविज़न नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को संवैधानिक बोलते हैं हिंदी में और स्टैट्यूटरी बॉडी को सांविधिक। तो स्टैट्यूटरी बॉडी है जी एक्ट के थ्रू बनाई गई। इसका एक मिशन है हनी मिशन। इसने हनी मिशन चलाया था 2017 में, 2017 में। उसी का सब पार्ट है जी ये Project RE-HAB, समझ गए। 2017 में, 2017 में के वी आई सी ने चलाया हनी मिशन, उसी का पार्ट है Project RE-HAB. ये किस लिए? ताकि जो एलिफेंट और ह्यूमन में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है, अटैक तो करते हैं जी एलिफेंट, उसको रोका जा सके। इसका मतलब है बी फेंसेस क्रिएट होंगी जी टू थवार्ट। थवार्ट का मतलब है जी स्टॉप, रोकना, रिड्यूस करना। Elephant attack in human habitation using honey bee. Honey bee को यूज करके एलिफेंट अटैक को रोकना ताकि ह्यूमन हैबिटेशन है, ह्यूमन जहाँ पे रहते हैं, लोग जहाँ पे रहते हैं, उनको अटैक ना करें। कैसे यूज करेंगे जी? देखो ऐसे इंस्टॉल कर देंगे जी, ऐसे हनी मधुमक्खी को पाला जाता है ना ऐसे डिब्बे वगैरह में, आपने देखोगे डिब्बे। क्यों करेंगे? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो एलिफेंट है ना, जो मधुमक्खी है बी, हनी बीज, उनसे डरते हैं जी वे, मतलब इन्हें डर लगता है, जहाँ पे हनी बीज होते हैं वहाँ पे नहीं आती हैं ये। तो ये कर्नाटक के कोडोगू, कोडागू डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च किया जाएगा। और कहाँ पे? नागरहोल, नागरहोल नेशनल पार्क है जी यहाँ पे, नागरहोल कर्नाटक में, नागरहोल नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व भी है ये नागरहोल। तो यहाँ पे इंस्टॉल किया जाएंगे जी ये हनी बीज, ये कोडागू डिस्ट्रिक्ट में कर्नाटक की में है। तो ये नागरहोल नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व दो डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, नागरहोल एक तो ये कोडागू डिस्ट्रिक्ट में और मैसूर डिस्ट्रिक्ट में, मैसूर ये कर्नाटक की में। तो ये और ये याद, एक चीज़ और याद रखनी है इसके बारे में, नागरहोल क्या है, जो आपका वो है ना नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, उसी का पार्ट है ये, उसी के अंदर आता है। तो वहाँ पे ये हनी बीज लॉन्च की गई है जी, इंस्टॉल की जाएंगी कर्नाटक के कोडागू डिस्ट्रिक्ट में। तो ये एक बॉक्सेस, बी बॉक्सेस इंस्टॉल किए जाएंगे। देख लिया हमने बॉक्सेस कैसे होते हैं। ये जो फॉरेस्ट एरियाज के पेरीफेरी में की जाएंगी, पेरीफेरी का मतलब फॉरेस्ट एरियाज के अराउंड, जैसे फॉरेस्ट एरिया ये, ये इसके अराउंड पेरीफेरी हो गई, तो इसके अराउंड किए जाएंगे। तो village is with the belief that elephant, मतलब जो यहाँ पे गांव में ऐसा विलेज कर, ऐसा बिलीफ है जी कि जो एलिफेंट्स हैं वो बीज, जो हनी बीज होती है ना मधुमक्खी, उसके पास नहीं आते। तो फिर ये क्या है, जब ये फॉरेस्ट और ह्यूमन हैबिटेशन, मान लो इधर फॉरेस्ट है जी, इधर ये फॉरेस्ट हो गया, ये हनी बीज के इधर यहाँ पे ह्यूमन हैबिटेशन हो गया, यहाँ पे घर वगैरह होंगे, ह्यूमन लोग रह रहे होंगे। तो अब ये इस, ये इसके पार नहीं आ सकेंगे क्योंकि हनी बीज से डरते हैं, ऐसा मानते हैं। अब हनी मिशन क्या है जी, थोड़ा इसके बारे में भी डिटेल से देख लेते हैं जब इसका नाम आया तो। ये भी खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन ने लॉन्च किया था हनी मिशन, किस लिए? ताकि अवेयरनेस और ट्रेनिंग और बी बॉक्स, बी बॉक्सेस प्रोवाइड की जा सके फार्मर्स को। मतलब किसानों को क्या है, ऐसे जो बी बॉक्सेस दो दिखाए थे आपको, ऐसे मधुमक्खी पालने के लिए ऐसे बॉक्सेस दिए जाएंगे, ट्रेनिंग दी जाएगी और अवेयरनेस, ताकि फार्मर्स की इनकम को बढ़ाया जा सके।
2017 में जी ये लॉन्च किया था और ये स्वीट रिवॉल्यूशन का पार्ट था। स्वीट रिवॉल्यूशन 2016 में लॉन्च किया था। स्वीट रिवॉल्यूशन का मतलब है जी जो बी कीपिंग है उसको भी प्रमोट करने के लिए, मधुमक्खी पालना को जो पालते हैं, हनी प्रोडक्शन, हनी का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ही स्वीट रिवॉल्यूशन लॉन्च की थी। और इसी के अंदर ये 2016 में की थी, इसी के अंदर लॉन्च किया ये हनी मिशन, और हनी मिशन का पार्ट है Project RE-HAB, समझ गए। ये पूरा हायरार्की है इसका। चलते हैं नेक्स्ट पे, इतना ही था इसमें। अब how are symbols allotted to political parties, ये पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं जी, सिंबल कैसे अलॉट करती हैं, मतलब कैसे मिलता है इन्हें। जैसे मान लो कांग्रेस का हाथ का सिंबल है, ये कमल का सिंबल है जी, इसका लोटस बीजेपी का, तो ये मिल, मिलते कैसे, कौन देता है सिंबल, ये सारी डिटेल जानेंगे जिस टॉपिक में हम। देखो जी, सिंबल ग्रांट करने के लिए कुछ गाइडलाइंस हैं। कैसे, मान लो कोई पार्टी हुई, कैंडिडेट हुआ, अभी मान लो कोई पार्टी कैंडिडेट, ये सिर्फ रजिस्टर है, रिकॉग्नाइज नहीं है, समझ गए। देखो जी, जो पार्टी, एक तो रजिस्टर पार्टी है, रजिस्टर, अभी मान लो आपने पार्टी बनाई, इलेक्शन कमीशन के पास रजिस्टर करा दिया आपने कि अब आपकी पार्टी बन गई, लेकिन अभी रिकॉग्नाइज पार्टी नहीं है। रिकॉग्नाइज का मतलब है कि आपको पहचान नहीं मिली कि आप नेशनल पार्टी हो या स्टेट की पार्टी हो। ये जी आपके पोल का जो परफॉर्मेंस होती है, जितनी वोट मिली है आपको, उसके हिसाब से आपने कितनी सीट जीती है उसके हिसाब से ये डिफाइन करता है इलेक्शन कमीशन, वो डिक्लेयर करता है कि आप नेशनल पार्टी हो या स्टेट पार्टी हो। अभी ये हमने अच्छे से पढ़ा, पढ़ा था जी कि पॉलिटिकल पार्टी नेशनल पार्टी कब डिक्लेयर होती है और स्टेट पार्टी। इसके लिए स्पेशल लेक्चर भी है जी, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, पॉलिटी की प्लेलिस्ट में Current with GS पे क्लिक करके। तो अब ये जैसे रजिस्टर पार्टी होती है जी, तो वो क्या उसकी पार्टी या कोई कैंडिडेट है जी, मान लो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, वो थ्री सिंबल की लिस्ट प्रोवाइड करता है जी इलेक्शन कमीशन को। पहले क्या है, इलेक्शन कमीशन एक बहुत सारी लिस्ट दे देता है उसे, मतलब इलेक्शन कमीशन के पास लगभग 200 सिंबल की लिस्ट होती है। तो ये जो भी कैंडिडेट होता है खड़ा इलेक्शन में, या पार्टी है जी कोई अभी रजिस्टर्ड पार्टी है, उसके पास कोई सिंबल नहीं है, जैसे चुनाव चिन्ह नहीं है, समझ गए, तो वो इलेक्शन कमीशन उसको देगा, ये चॉइस देगा, ये भाई साहब आप सिंबल चूज करके दे दो मुझे। तो ये पार्टी या कैंडिडेट तीन सिंबल चूज करके दे देगा इलेक्शन कमीशन को। अब उनमें से तीन सिंबल में से वन सिंबल को पार्टी या कैंडिडेट को ये अलॉट कर देगा इलेक्शन कमीशन, उन तीन सिंबल में से out of three symbol one symbol is allotted by the election commission. ये first come first serve basis पे होगा। मान लो जो भी बहुत सारे कैंडिडेट को अलॉट किया था, जो भी कैंडिडेट पहला आएगा उसने कहा कि मुझे ये इलेक्शन ये सिंबल दो, मान लो उसने चुन लिया कि मुझे चाकू का सिंबल दो या तलवार का सिंबल दो जी, स्वॉर्ड का, चाकू समझते हो आप, चक्कू भी बोलते हैं चाकू को, चक्कू, तो ये नाइफ बोलते हैं जी इंग्लिश में नाइफ, तो इसका सिंबल दो तो उसे सिंबल दे दिया जाएगा। तो जब मान लो कोई रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी स्प्लिट होती है, मान लो कोई पॉलिटिकल पार्टी है, स्टेट पार्टी है या नेशनल पार्टी है, वो स्प्लिट हो जाए, स्प्लिट का मतलब उसके दो हिस्से हो जाएं कि आधे मेंबर बोलें इसके सदस्य हैं जो नेशनल पार्टी के कि हम अलग होना चाहते हैं, आधे मेंबर अलग हो जाएं, आधे अलग हो जाएं, या वन थर्ड हो जाए, कुछ भी, तो फिर उनको सिंबल, मान लो कांग्रेस के आधी हो जाए जी, अभी मान लो बीजेपी है, बीजेपी के जितने भी पार्टी मेंबर हैं वो अलग अलग हो जाएं जी, आधे मेंबर फिफ्टी परसेंट इधर, फिफ्टी परसेंट इधर। तो अब कौन से मेंबर को सिंबल मिलेगा? इनके पास तो लोटस सिंबल एक ही है। अब दोनों में बहस होगी, हम लेंगे हम लेंगे, लेकिन ये डिसाइड कौन करता है? ये इलेक्शन कमीशन डिसाइड करता है जी, कौन कौन सी मतलब कौन सी पार्टी को, अब दो हिस्से हुए हैं, कौन से पार्ट को आपको सिंबल दिया जाएगा वो लोटस का, तो ये इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा। अब पावर कहाँ से मिलती है जी इलेक्शन कमीशन को इसकी डिसाइड करने की? एक ऑर्डर है 1968 का, election symbol reservation and allotment order 1968 का, जो इलेक्शन कमीशन को एम्पावर करता है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्नाइज करना और उन्हें सिंबल अलॉट करना, सिंबल देना। इसके पैराग्राफ 15 में जो ऑर्डर है 1968 का, इसके पैराग्राफ 15 में लिखा हुआ है कि कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है राइवल ग्रुप में सिंबल के रिगार्डिंग, पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज में नेम या सिंबल के रिगार्डिंग, तो इलेक्शन कमीशन ही उसे हैंडल करेगा जी। Election commission is the only authority to decide issues on dispute of merger. मान लो कोई पार्टी मर्ज होती है जी, मर्ज का मतलब है मिल जाती है, एक दो पार्टी है जी, ए पार्टी बी पार्टी दोनों मिलना चाहती हैं, मर्ज हो जाती हैं, तो ये सारे डिस्प्यूट होते हैं ना जो मर्जर होने के, स्प्लिट होने के, सब इलेक्शन कमीशन के पास है जी। इसने इलेक्शन कमीशन का जो ये डिसीजन है कि इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा सिंबल को, पॉलिटिकल पार्टी के मर्जर को, कि किसको सिंबल देना है, ये सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने एक डिसीजन में 1971 का डिसीजन है, Sadiq Ali and others versus election commission of India, ये केस का नाम है सुप्रीम कोर्ट के। 1971 में सुप्रीम कोर्ट ने सपोर्ट किया था, अपहेल्ड किया था इसकी वैलिडिटी को, जो इलेक्शन कमीशन ने कहा था। अपहेल्ड का मतलब है जी जो सपोर्ट करना, जो इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा सिंबल के लिए, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था हाँ इलेक्शन कमीशन के पास पावर है। How many types of symbol are there, कितने टाइप्स के सिंबल होते हैं जी जैसे चुनाव चिन्ह देते हुए। देखो एक election commission reservation and allotment amendment order है 2017 का, तो पार्टी सिंबल्स क्या है, दो तरह के हो सकते हैं, या तो रिजर्व या फिर फ्री। रिजर्व कौन से होते हैं जी? रिजर्व होते हैं जैसे एट नेशनल पार्टीज हैं हमारी अभी हमारी कंट्री में और 64 स्टेट पार्टीज हैं, तो इनके रिजर्व सिंबल माने जाते हैं कि जैसे बीजेपी कांग्रेस को सिंबल मिले हुए हैं, रिजर्व हैं कि इन सिंबल को किसी और को नहीं दिया जा सकता क्योंकि ये पार्टी को दे दिए जा चुके हैं। और कुछ सिंबल होते हैं जी फ्री। फ्री मतलब इसमें लगभग नियरली 200 फ्री सिंबल है इलेक्शन कमीशन के पास, कुछ भी ले रखे हैं उसने, कुछ भी सिंबल, मान लो फूल पत्ती के ले लिए, पेड़ के ट्रीज के लिए, प्लांट के ले लिए, अमरूद का सिंबल ले लिया जी, गावा का, या फिर अनार का ले लिया जी, पोमेग्रेनेट, तो कोई भी सिंबल ले सकते हैं जी। इसके पास 200 की लिस्ट है लगभग, उन्हें बोलते हैं फ्री। जो रिजर्व है जो पार्टी के पास है वो तो रिजर्व है, बाकी के सब फ्री जो इसके पास है। तो यही था जी इसमें। चलते हैं नेक्स्ट पे, National Capital Territory of Delhi amendment bill 2021, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़बरदस्त बदलाव करने जा रही है सेंट्रल गवर्नमेंट। नेशनल जो नेशनल कैपिटल रीजन में दिल्ली गवर्नमेंट है, जो दिल्ली गवर्नमेंट, उसकी सारी पावर छीन रही है जी। मतलब अभी क्या सीएम है जी वहाँ पे, council of minister headed by CM Arvind Arvind Kejriwal ji. तो जो सीएम है ना, सीएम के पास अभी पावर है इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास, कि वो क्या है एम्पावर्ड है कि लॉ बनाने के लिए, कानून बनाने के लिए, और जो एलजी है वहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर, उनकी कोई मतलब इतना मायने नहीं रखता। वो जो भी एडवाइस देंगे ना सीएम, सीएम जो चीफ मिनिस्टर या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो भी एडवाइस देंगे एलजी को, वो बाउंड होगी, उस पर बाध्य होगी, मतलब माननी पड़ेगी। लेकिन ये चेंज करने जा रही है अभी सेंट्रल गवर्नमेंट, सारी पावर किसको देने जा रही है, एलजी को। तो ये जी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए पढ़ना। तो ये रिसेंटली अभी लोकसभा में प्रेजेंट किया गया है ये बिल। इसमें क्या रखा गया, जो 1991 का एक्ट है जी एक, इसके थ्रू क्या है, दिल्ली जो दिल्ली है उस दिल्ली में क्या है जी, लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई, विधानसभा, विधानसभा बनाई, और उसमें सीएम का एक पोस्ट क्रिएट कर दिया कि यहाँ पे भी सीएम रहेगा। पहले दिल्ली में सीएम नहीं हुआ करता था 1991 से पहले। तो इसके जो एक्ट में सेक्शन है ना, मतलब प्रोविजन है, कुछ धाराएँ 21, 24, 33, 44, इनमें प्रपोज किया जी अमेंड करने का, सुधार, सुधार करेगा जो नया अमेंडमेंट किया गया 2021 में। तो इसमें रखा गया है कि जो गवर्नमेंट होगी ना National Capital Territory of Delhi में, उसका मतलब ही ये है, गवर्नमेंट का मतलब है LG of Delhi, lieutenant governor of Delhi, मतलब सारी पावर ये इसको देना चाहते हैं। तो सारी जो एलजी की डिस्क्रिशनरी पावर है ये सारी एलजी को दे देंगे, चाहे लेजिस्लेटिव असेंबली को पावर है जिन पे लॉ बनाने की भी, तो उन पे भी क्या है, जो हाई पावर रहेगी वो एलजी की रहेगी। इसमें क्या है, it seeks to ensure that LG is necessarily granted an opportunity to give her or his opinion before any decision. Delhi government जो होगी, council of minister headed by CM, ये कोई भी डिसीजन लेंगे ना उससे पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर का ओपिनियन लेंगे। ये जो भी ओपिनियन, ओपिनियन देंगे जी, ओपिनियन का मतलब है जी विचार, अपने विचार रखेंगे ओपिनियन, तो जो भी ये रखेंगे वो इनका ओपिनियन लेना जरूरी होगा अब इस बिल के बाद, अगर ये बिल पास हो गया। बिल का मतलब है जी विधेयक हिंदी में। ये क्या है, एलजी की ओपिनियन है वो गवर्नमेंट को माननी होगी, सेल बी ऑब्टेन्ड बिफोर, मतलब गवर्नमेंट को लेनी ही पड़ेगी, किसी भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लेना हो, कोई डिसीजन लेना हो तो वो लेनी ही पड़ेगी, चाहे कैबिनेट मिनिस्टर ले रहा हो कोई भी डिसीजन या इंडिविजुअल मिनिस्टर ले रहा हो, तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले एलजी की आपको एडवाइस लेनी पड़ेगी, उसका ओपिनियन लेना ही पड़ेगा। जो असेंबली या कमेटी होती है जी, दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली की कोई कमेटी हो गई या असेंबली खुद हो गई, वो मान लो कोई भी रूल बना रही है जी किसी भी मैटर पे, day to day to day administration पे बना रही है या कोई भी इंक्वायरी कंडक्ट कर रही है एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन के रिगार्डिंग, तो ये सब के रिगार्डिंग क्या है, असेंबली को पहले ओपिनियन लेनी पड़ेगी एलजी की सारे डिसीजन में। लेकिन अभी कैसे होती है जी, दिल्ली गवर्नमेंट को एडमिनिस्टर कैसे किया जाता है, अभी देखो जी एक एक्ट बनाया गया था 1991 में एक्ट बनाया गया था और एक अमेंडमेंट किया था कॉन्स्टिट्यूशन में, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है जी, अमेंडमेंट एक्ट है, ये याद रखना है। इसके थ्रू क्या है, दिल्ली गवर्नमेंट में सीएम की पोस्ट क्रिएट की और इलेक्शन स्टार्ट हुई जी। सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट ये 1991 में किया था, जिसके थ्रू आर्टिकल थ्रू 239 डबल ए जोड़ा गया था कॉन्स्टिट्यूशन में। इसके रिगार्डिंग क्या है कि सारी पावर है लेजिस्लेटिव असेंबली के पास होंगी लॉ बनाने की, टू मेक लॉज।
Except public order, police and land. देखो जी, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड को छोड़ के सारी पावर अभी लेजिस्लेटिव असेंबली के पास है, वही लॉ बना सकती है। लेकिन अगर पुलिस के रिगार्डिंग कोई लॉ बनाना हो, दिल्ली, दिल्ली पुलिस के रिगार्डिंग, या लैंड जो ज़मीन है दिल्ली में उसके रिगार्डिंग, या public order law and order के रिगार्डिंग कुछ बनाना हो जी, तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है अभी, समझ गए। तो इनके रिगार्डिंग नहीं बना सकती असेंबली। अब इशू क्या है जी, इशू क्या इशू यही है, एक तो ऑलरेडी डिस्प्यूट चल रहा है जी लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली गवर्नमेंट के बीच में, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है, पावर के रिगार्डिंग, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किस किस के बीच में हो, और ये डिस्प्यूट और बढ़ा देगा जी, समझ रहे हो, पहले ही ऑलरेडी डिस्प्यूट चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने वर्डिक्ट में 2018 में, 18 में एक फैसला सुनाया था सुप्रीम कोर्ट ने, उसने भी ये कहा था कि जो सीएम है जी, हेडेड मतलब council of minister headed by CM, जो वहाँ की लेजिस्लेटिव असेंबली है, उसके पास फुल पावर है लॉ बनाने का। तो कुछ फाइंडिंग है जी इसमें, कुछ फीचर्स हैं वर्डिक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने जो 2018 में दिए थे। UPSC ने जी 2018 में जब ये हुआ था ना, तो 2018 में इसके रिगार्डिंग मेंस में क्वेश्चन भी पूछा था सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के रिगार्डिंग, तो पढ़ लो ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछा जा सकता है ये बिल जो पास हो रहा है अभी। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था इस वर्डिक्ट में, वर्डिक्ट का मतलब होता है जी डिसीजन, फैसला। LG concurrence is not required on issues other than police, public order and land. मान लो जी अगर पुलिस और पब्लिक ऑर्डर लैंड के रिगार्डिंग कोई लॉ बनाना है तो जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उसकी सहमति, कंकरेंस का मतलब है असेंट, सहमति लेना कोई ज़रूरी नहीं है, परमिशन लेना ज़रूरी नहीं है अगर इनसे अलग कोई लॉ बना रहा है तो लेजिस्लेटिव असेंबली। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जो डिसीजन होगा वो लेकिन एलजी को बताया जाएगा, कम्युनिकेट किया जाएगा। मान लो कोई भी council of minister headed by CM, chief minister कोई भी डिसीजन ले रहे हैं तो आप लेफ्टिनेंट गवर्नर को कम्युनिकेट करोगे, कम्युनिकेट करोगे, बताओगे कि ये डिसीजन ले रहे हैं, बस इतना है कि एलजी क्या है, बाउंड है by the aid and advice of the council of minister. Council of minister ने जो भी एडवाइस देंगे जी वो माननी पड़ेगी एलजी को। अभी ये सिचुएशन है, अभी की बात हो रही है, और यही सुप्रीम कोर्ट ने अपने वर्डिक्ट में कहा था 2018 के में। अब स्टेटस जो लेफ्टिनेंट गवर्नर का जी दिल्ली का, वो स्टेट के जो गवर्नर होते हैं ना, स्टेट में जैसे गवर्नर होता है जी जो अपॉइंट करते हैं कौन, प्रेसिडेंट, तो ऐसे स्टेटस इसका नहीं है एलजी का। ये मियरली क्या है, ओनली क्या है, एडमिनिस्ट्रेटर है एलजी, मतलब एक प्रशासक है जो क्या है एक तरह से वर्किंग करता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर की डेजिग्नेशन दिया हुआ है और लिमिटेड क्या है पावर है इसके पास एलजी के पास। तो गवर्नर होता है स्टेट में, उसकी तरह नहीं है ये। अब कंसर्न क्या है जी, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यही है कि अगर ये मैंडेटरी बना दिया कि इलेक्टेड गवर्नमेंट की सारी पावर छीन ली जाएंगी और एलजी का डिसीजन ओपिनियन लेना क्या है, नेसेसरी हो जाएगा, मतलब अनिवार्य कंपलसरी हो जाएगा। तो इससे क्या है, जो गवर्नमेंट की ऑटोनॉमी है ना, अभी दिल्ली गवर्नमेंट की स्वायत्तता इंडिपेंडेंट है कि वो इंडिपेंडेंटली लॉ बना सकती है, ये सारी ऑटोनॉमी उससे टेक अवे हो जाएगी जी, मतलब छिन जाएगी। और जो दिल्ली गवर्नमेंट अभी आपको पता है जो सीएम है, सीएम है अभी करंट सीएम अरविंद, अरविंद केजरीवाल जी, वो कहते रहते हैं कि फुल स्टेटहुड होना चाहिए, दिल्ली गवर्नमेंट को फुल स्टेट बनाना चाहिए। अब इस फुल स्टेट का दर्जा नहीं है ना दिल्ली गवर्नमेंट को, तो वो ये चाहते हैं फुल स्टेट मिलना चाहिए। तो इनका जो ड्रीम है ना फुल स्टेट का, वो भी पानी में डूब जाएगा जी एक तरह से। मतलब वो अब फुल स्टेटहुड कहाँ से मिलेगा, सारी पावर दिल्ली गवर्नमेंट की छीन ली जाएगी इस बिल के बिल के थ्रू। तो यही था जी, इसमें चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है जी अपना NOTA। NOTA की फुल फॉर्म है जी None Of The Above. ये क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने अभी न्यूज़ में इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से पूछा है कि भाई साहब कि अभी हमारे पास एक पिटीशन आई है जी, प्ली आई है, एक याचिका आई है सुप्रीम कोर्ट में, किसी ने एक पिटीशन डाल दी याचिका फाइल कर दी। उसमें कहा है कि अगर किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में number of the votes NOTA की ज़्यादा हो, मान लो 50% से ज़्यादा हो जी किसी में, तो वहाँ पे इलेक्शन दोबारा होना चाहिए, ऐसा मांग की है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी सेंट्रल गवर्नमेंट और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से उनका उत्तर पूछा जी, रिप्लाई देने को कहा कि आपका क्या मानना है, कुछ जवाब दीजिए आप, ये पिटीशन में हमारे पास ऐसा आया है। तो ये देखो जी NOTA, देखो पहले आप क्या होता है NOTA, None Of The Above. कभी वोट किया आपने? 18 साल के हो गए आप, हो गए होंगे आप, तैयारी कर रहे हो तो, तो वोट दिए हो तो आपने। देखो ये जैसे मान लो कोई भी इलेक्शन सिंबल होते हैं, मान लो ये सपा का साइकिल है, इसके सामने जो होता है, अब अगर ये बटन दबाया तो सपा को वोट चली जाएगी, ये कमल वाला दबाया बटन तो कमल को चली जाएगी। सबसे लास्ट में होता है जी NOTA का, तो ये याद रखना कहाँ पे होता है NOTA का बटन, सबसे लास्ट में। इसका मतलब है None Of The Above, आप किसी कैंडिडेट को पसंद नहीं करते, किसी को वोट नहीं देना चाहते आप, तो ये आप ने बटन दबा दिया तो NOTA का वोट चला गया। अब पिटिशनर की डिमांड क्या है जी, जिसने पिटिशन डाली है सुप्रीम कोर्ट ने, उसने यही कहा है candidates rejected by voters should not be field again in the fresh polls. मान लो जी अगर किसी को 50% से ज़्यादा कोई कॉन्स्टिट्यूंसी है जी, मतलब एरिया है मान लो कोई जिसमें वोट हो रही है, कोई कैंडिडेट खड़े हैं और वोटा जो वोट है जी वो NOTA की सबसे ज़्यादा हुई वहाँ पे, तो क्या है कैंडिडेट चाहते हैं कि जो भी वहाँ पे वोटर है ना, जो वोट कर रहे हैं, वोट डालने वाले, वो सब चाह रहे हैं जो कैंडिडेट खड़ा किया है ये पार्टी ने, इसको नहीं चाहते वो जिताना। तो इसका मतलब यही है कि दोबारा से वहाँ फ्रेश इलेक्शन हो, फ्रेश पोल्स हो और दूसरा कोई कैंडिडेट वहाँ पे खड़ा किया जाए इलेक्शन लड़ने के लिए, क्योंकि ये क्या करता है एक तरह से राइट टू रिजेक्ट है जो इलेक्टोरेट के पास, इलेक्टोरेट का मतलब है जो वोटर हैं, वोट करते हैं, उनके पास जो राइट राइट टू रिजेक्ट है उसको एक तरह से प्रमोट किया जाए। तो एक बेटर चॉइस हो सकती है कि कैंडिडेट्स टू पिक फ्रॉम, के मतलब ये प्रोवाइड करेगा जी कि बेटर कैंडिडेट चूज करने के लिए। अब चैलेंजेस क्या है जी इसके, अगर मान लो ये कर दिया, ऐसा डिसीजन ले लिया कि जिसको मान लो NOTA के वोट किसी में ज़्यादा है तो जो कैंडिडेट है उसको हटाया जाए, दूसरा कैंडिडेट लिया जाए और इलेक्शन दोबारा से हो। लेकिन इसको चुनौतियाँ जी, मान लो हर बार ऐसा हुआ कि कैंडिडेट को रिजेक्ट कर दिया NOTA की वोट डाल के, तो इलेक्शन तो चलते ही रहेंगे वहाँ पार्लियामेंट के या असेंबली के।
वो सीट वैकेंट ही रहेगी हमेशा कंटिन्यूली। तो एक तरह से ये क्या है, तो ये इसमें खर्चा भी, एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा होगा जी, तो कब तक रिजेक्ट करते रहेंगे। और पॉलिटिकल पार्टीज हैं जी, वो क्या है, ये वोटर को भी इन्फ्लुएंस कर सकती हैं। कैसे कर सकती हैं? मान लो जी उन्हें ऐसा आभास हो गया कि यहाँ पे जो वोटर हैं वो NOTA पे वोट देने वाले हैं, तो वोटर को आने ही नहीं देंगे, वोट डालने ही नहीं देंगे, तो ये भी एक चैलेंज हो सकता है जी। अब यूज कब हुआ था जी NOTA का इलेक्शन में? देखो ये सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया था, डिसीजन दिया था 2013 में कि लोकसभा के इलेक्शन में NOTA का ऑप्शन होना चाहिए। उसके बाद से क्या है, India became the fourteen country to institute negative voting. ये NOTA मतलब नेगेटिव वोटिंग है ना, नेगेटिवली हम क्या है कि हम ये दर्शाते हैं कि हम किसी कैंडिडेट को नहीं चाहते, इसलिए नेगेटिव वोटिंग भी बोलते हैं। तो ऐसा पहला कंट्री नहीं है इंडिया जिसने NOTA इंट्रोड्यूस किया, और भी बहुत सारी कंट्रियों में ये ऑप्शन है। तो इंडिया फोर्टीन कंट्री है। और सबसे पहले NOTA कहाँ यूज हुआ था? 2009 में यूज हुआ था जी, कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में यूज हुआ था। और अब ये सारे लोकसभा के जो इलेक्शन होते हैं ना उनमें सब में होता है, असेंबली के इलेक्शन में भी यूज होता है। Why have NOTA if there is no electoral value? लेकिन अभी जब NOTA की कोई इलेक्टोरल वैल्यू नहीं है तो क्यों यूज करते हैं हम? क्योंकि जब राइट टू रिजेक्ट है ही नहीं, मान लो सबसे ज़्यादा NOTA की वोट मिल गई आ गई किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में, फिर भी क्या है कैंडिडेट रिजेक्ट नहीं होते, तो फिर क्या फ़ायदा इसका? फ़ायदा है जी इसका फिर भी क्या कि NOTA gives a people dissatisfied with the contesting candidates an opportunity to express their disapproval. NOTA क्या है जी, जो वोटर वोट डाल रहा है ना उसको एक अपॉर्चुनिटी देता है, मौका देता है कि वो डिसअप्रूवल दिखा सके, कि वो ये दिखा सके हम किसी कैंडिडेट को नहीं चाहते, वो वोट डाल सकते हैं। और दूसरा इससे क्या होगा कि इससे जो वोटर वोटिंग जो है ना, वोटिंग इंक्रीज होगी। कैसे? मान लो जी जो अभी वोट नहीं डालना चाहते इस वजह से कि सारे कैंडिडेट चोर हैं, ऐसा सोचते हैं ना कि बेकार है, किसी को वोट नहीं देंगे हम, तो किसी को वोट नहीं दे लिए तो वो क्या है, लगभग वो NOTA पे तो वोट डालने आएंगे ना कि भैया आप None Of The Above पे वोट दे दो, NOTA पे वोट दे दो अगर किसी को नहीं देनी है। तो इसकी वजह से क्या है, वोट जो कास्टिंग होती है, वोट डलती है, वो भी इंक्रीज होंगी, तो इसलिए भी। नेक्स्ट इससे क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी ऑब्जर्व किया है, जब मान लो एक दो बार ऐसा होगा कि NOTA की वोट ज़्यादा डलेंगी तो जो पॉलिटिकल पार्टी है उन पर भी प्रेशर आएगा कि हम ऐसे कैंडिडेट को खड़ा ना करें इलेक्शन में कि जिसको NOTA की वोट मिले, तो वो क्या है ऑलरेडी वो अच्छा कैंडिडेट चुनेंगी। ऐसा political party will be force to project to clean candidate, वो जो क्लीन कैंडिडेट होंगे जिन पे कोई अपराध वगैरह क्राइम वगैरह नहीं है, अच्छे कैंडिडेट को चुनना पसंद करेंगी। तो ये इसके फ़ायदे हैं जी। अब NOTA इन राज्यसभा क्या इशू है जी? देखो ये 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने एक मतलब वर्डिक्ट दिया था। NOTA का ऑप्शन क्या है, only mean to for universal adult franchise and direct election, कि NOTA का जो यूज है वो जहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन हो रहा है ना, डायरेक्ट इलेक्शन एमपी एमएलए का होता है जी, डायरेक्ट इलेक्शन एमपी एमएलए का होता है ना डायरेक्ट इलेक्शन, तो इनके लिए ही होना चाहिए। और जहाँ पे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का मतलब है जी जहाँ पे सबको वोट देने का समान अधिकार हो। लेकिन राज्यसभा में जब इलेक्शन होते हैं जी राज्यसभा के, तो राज्यसभा के जो एमपी चुने जाते हैं तो उनमें वोट कौन करता है? हम थोड़ी ना करते हैं, सिंपल कॉमन मैन डायरेक्टली थोड़ी ना वोट करता है कॉमन मैन, तो कौन करता है उसमें? जो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली होते हैं उसके जो मेंबर होते हैं जी वो वोट करते हैं, इलेक्टेड मेंबर।
राज्यसभा के एमपीज को चुनने के लिए, इलेक्ट करने के लिए। तो ये NOTA का बटन राज्यसभा के इलेक्शन के लिए नहीं होना चाहिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा, क्योंकि ये जो राज्यसभा में इलेक्शन होते हैं through the system of proportional representation by means of single transferable vote के द्वारा होते हैं राज्यसभा में, तो ये नहीं होना चाहिए। तो कोर्ट ने यही कहा, NOTA application in Rajya Sabha election is contrary to the article 18 clause 4 of the constitution. जो NOTA का अगर आप राज्यसभा में यूज करोगे तो आर्टिकल 80 क्लाउज 4 है हमारे संविधान में, उसके अगेंस्ट है, ये कॉन्ट्रेरी है, विरुद्ध है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दिया था 2013 में PUCL versus Union of India, तो इस जजमेंट के भी अगेंस्ट है जो जजमेंट दिया था, डिसीजन दिया था। It is because NOTA defeats the fairness in the indirect election, it ignores the role of an elector in such an election and destroy the democratic values and encourages malpractices, malpractices like defecation and corruption. तो इस तरह से क्या है, अगर NOTA का यहाँ यूज़ होगा तो फेयरनेस नहीं होगी जी इनडायरेक्ट इलेक्शन में, क्योंकि ये तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, फ्रेंचाइज के लिए है। तो यही था जी इसमें। चलते हैं नेक्स्ट पे, अपने टॉपिक पे। नेक्स्ट क्या जी अपना, नेक्स्ट है अपना जी नेशनल कैपिटल, नेशनल कैपिटल अरे National Cyclone Risk Mitigation Project. ये National Cyclone Risk Mitigation Project अभी क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया जी हमारी कंट्री में, ताकि जो साइक्लोन से रिस्क होता है ना जी उसको एड्रेस करने के लिए। एड्रेस का मतलब निपटना। जैसे साइक्लोन आता है जी, साइक्लोन चक्रवात, बहुत सारे तूफान होता आता है जी और बारिश होती है उसके साथ, पेड़ पौधे उखाड़ देता है और हाउसेज को गिरा देता है, कच्चे मकानों को गिरा देता है, पक्के मकानों को भी गिरा देता है जी, तेज़ होता तो। तो इसको कैसे निपटा जाए, इसको कैसे कम किया जाए, इसके लिए ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया जी, National Cyclone Risk Mitigation Project. Mitigation का मतलब होता है जी रिड्यूस करना, कम करना। तो रिस्क आप समझते हो जोखिम, जोखिम को कम करना। तो इसका ऑब्जेक्टिव यही है जी। इसके लिए क्या है, is to undertake suitable structural and non structural measures. कुछ मेजर्स ले जाएंगे जी स्टेप, ताकि जो साइक्लोन से जो भी प्रभाव पड़ता है ना उसको मिटिगेट किया जा सके, कम किया जा सके कोस्टल स्टेट्स में और यूनियन टेरिटरी हैं जो इंडिया की, जैसे अंडमान निकोबार हो गया जी, वो तो ओशियंस में जी आइलैंड घिरा हुआ है, लक्षद्वीप हो गया, तो यहाँ पे जो जो होते हैं ना नुकसान उनको रोका जा सके। अब प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट कौन करेगा जी, इम्प्लीमेंट का मतलब लागू ये करेगा जी NDMA, National Disaster Management Authority. ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करती है जी, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी इसके अंडर काम करती है। लेकिन इसका चेयरमैन कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है जी इसके चेयरमैन। देखो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करती है, लेकिन चेयरमैन कौन होता है, खुद प्राइम मिनिस्टर। अब ये किस किस के साथ कोऑर्डिनेट करेगी एनडीएमए, जो स्टेट गवर्नमेंट में जहाँ पे साइक्लोन आया उसके साथ, और दूसरा National Institute for Disaster Management, इन दो के साथ मिलके ये काम करेगी कि साइक्लोन से जो भी प्रभाव पड़ा है जी, जो भी नुकसान हुआ है उसको कैसे हैंडल किया जाए। ये प्रोजेक्ट क्या है, आइडेंटिफाइड करता है 13 साइक्लोन प्रोन स्टेट्स को और यूनियन टेरिटरीज को। ये, ये किसके, किसके बेस पे करता है, वेरिंग लेवल ऑफ वनरेबिलिटी, मतलब जो भी वहाँ पे मान लो जितना जैसे नुकसान होता है ज़्यादा और कम, उसके बेस पे ये आइडेंटिफाई करेगा 13 साइक्लोन प्रोन जोन को। इसमें दो कैटेगरी होंगी और इसको असिस्ट कौन करेगा जी, वर्ल्ड बैंक असिस्ट करेगा, सहायता देगा इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने में।
ये जो स्टेट्स होंगे जी यूनियन टेरिटरीज, इनको क्लासीफाइड किया जाएगा टू कैटेगरीज पे। किसके बेस पे? कि वहाँ पे साइक्लोन की फ्रिक्वेंसी कितनी है और साइज ऑफ पॉपुलेशन कितना है और कितना नुकसान होता है जी। तो इसके बेस पे दो कैटेगरी में डिवाइड करेगा, कैटेगरी वन और कैटेगरी टू। कैटेगरी वन में जी वो एरियाज होंगे जहाँ हायर वल्नरेबिलिटी स्टेट्स हैं, जहाँ पे नुकसान ज़्यादा होता है जी, जहाँ पे खतरा ज़्यादा है। जैसे कौन कौन से स्टेट हो गए, जैसे कोस्टल एरिया हो गए जी आंध्र प्रदेश का, गुजरात का, उड़ीसा, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल। यहाँ पे साइक्लोन्स की जो फ्रीक्वेंसी होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है और बहुत ज़्यादा वनरेबल स्टेट्स हैं, या बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है जी, हार्म हो सकता है। दूसरी कैटेगरी में कौन कौन से होंगे जी, लोअर वनरेबिलिटी स्टेट्स। ये कौन कौन से होंगे, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, गोवा, पौंडुचेरी, लक्षद्वीप, दामन दीव, अंडमान निकोबार, ये दूसरी कैटेगरी में होंगे। अब कंपोनेंट क्या है जी प्रोजेक्ट के, कंपोनेंट ये जी मतलब किस तरह से इसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, क्या क्या काम किया जाएगा इसमें, जब किया जाएगा, कैसे कम किया जाएगा। पहले तो ये वार्निंग दी जाएगी जी, अर्ली वार्निंग डिसेमिनेशन सिस्टम को इंप्रूव किया जाएगा। अर्ली वार्निंग का मतलब है जी पहले ही जैसे मान लो सुपर कंप्यूटर से पता लग जाता है ना कि साइक्लोन आने वाला है, अनुमान लगा जाता है वेदर फोरकास्टिंग के जरिए, तो इससे क्या है पहले ही हम वार्निंग दे देंगे, चेतावनी दे देंगे। डिसेमिनेशन का मतलब है स्प्रेड, फैला देंगे उस एरियाज में जहाँ पर साइक्लोन आने वाला है, इसको इंप्रूव करेंगे। दूसरा क्या है, enhance capacity of local communities to respond to disasters. जहाँ पे मान लो डिजास्टर आने वाला है जी, आपदा संकट आने वाला है, तो जो वहाँ पे लोकल कम्युनिटीज़ रहते हैं ना, लोकल लोग, उनको भी उनकी कैपेसिटी इनहेंस करेंगे कि भाई साहब अगर साइक्लोन वगैरह आ जाए तो कैसे निपटोगे आप, तो उनकी कैपेसिटी इंक्रीज करना। नेक्स्ट है improved access to emergency shelter, evacuation protection against wild storm, flooding, storm surge in high areas. वहाँ पे क्या जी शेल्टर, उनको मान लो इमरजेंसी शेल्टर बनाई जाएगा जी कि इमरजेंसी पे आपातकालीन कोई स्थिति आ जाए जी इमरजेंसी, तो वहाँ पे उनको इवैक्यूएट करने के लिए, मतलब वहाँ से निकालने के लिए उन्हें शेल्टर प्रोवाइड की जाएगी और प्रोटेक्शन की जाएगी उनका स्टॉर्म के अगेंस्ट, ये प्रोग्राम हो जाएगा जी। दूसरा जी स्ट्रेंथिंग डीआरएम कैपेसिटी, डीआरएम कैपेसिटी को स्ट्रेंथ किया जाएगा जी, स्ट्रेंथ का मतलब मजबूत बनाया जाएगा सेंट्रल, स्टेट और लोकल लेवल पे। डीआरएम का मतलब है जी डिजिटल राइट मैनेजमेंट, मतलब डिजिटली उनको सारी इन्फॉर्मेशन मिले कि जो रिस्क मिटिगेशन मेजर्स हैं वो कैसे कैसे कहाँ कहाँ पे लिए जा रहे हैं। तो इतना ही था जी, इसमें चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है अपना National Population Register. इसके बारे में कई बार हम पहले भी पढ़ चुके हैं current affairs में, दोबारा न्यूज़ में क्यों होते हैं, इसलिए न्यूज़ में जी सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्लान बनाया है कि इसमें क्या है, पहले क्या है घर घर जाके आपके रजिस्टर करते, घर घर आपके घर पे जाते और रजिस्टर करते सारे जो भी इंडिविजुअल इंडिया में जो भी रेजिडेंट रह रहा है उसके बारे में डिटेल। लेकिन अभी क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट ने चेंज किया है, ये अलाउ किया है जो भी रेजिडेंट है इंडिया में, जो भी निवासी रहते हैं जो लोग, वो अपने आप ऑन their own अपने आप फॉर्म भरेंगे ऑनलाइन, ऑनलाइन मोड पे।
A month before door to door enumeration by census official start. देखो जी, एक महीने पहले जब सेंसस स्टार्ट होगी जनगणना, उससे पहले ये डोर टू डोर जाएंगे, आपकी मान लो घर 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 में जाएंगे आपकी जनसंख्या काउंट करने के लिए, कितने लोग रहते हैं घर में। उससे पहले आप ऑनलाइन एक फॉर्म भर दोगे कि आपके घर में इतने लोग रहते हैं, ये ये काम करते हैं, सारी डिटेल दे दोगे। तो इसके पास क्या है, जब आप ऑनलाइन फॉर्म भर दोगे फाइलिंग करने के बाद रेजिडेंट को एक रेफरेंस कोड मिलेगा, will get a reference code. जैसे मान लो जी आप UPSC का या किसी का फॉर्म भरते हो, आपको एक पासवर्ड और वो मिल जाता है ना, मतलब आपको इनरोलमेंट नंबर मिल जाता है, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है ना, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, ऐसे ऐसे इसको एक रेफरेंस कोड मिल जाएगा जब आप अपनी डिटेल भरोगे सेंसस के रिगार्डिंग, जनसंख्या के रिगार्डिंग। तो इससे क्या है, जब फील्ड एनोमरेटर होंगे ना, जो आपके घर में जाएंगे, घरों में आपकी सेंसस काउंट करने के लिए, तो आप ये रेफरेंस कोड उसे बताओगे और वो अपने मोबाइल में डालेगा, सारी डिटेल आ जाएगी जी। इससे क्या है कि उसको आसानी होगी कि वहाँ पे एक बार जल्दी से अपनी कर लेगा, मतलब कंफर्म करेगा, हाँ जो डिटेल भरी है सही है, ठीक है, इतने ही मेंबर हैं फैमिली में, तो वो डिटेल चेक करके बस आ जाएगा। तो लेकिन कोई इसमें बायोमेट्रिक और डॉक्यूमेंट वगैरह की ज़रूरत नहीं है जी। मान लो आपसे कोई डॉक्यूमेंट मांगे, आपके घर में जाए जी जनसंख्या काउंट करने के लिए, वो कहे कि आधार कार्ड दिखाओ या आपका पैन कार्ड दिखाओ, ये कुछ दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप मना कर सकते हो, ये कोई मैंडेटरी नहीं है। और वो कहे कि रेटिना स्कैन मांगे या आपके फिंगरप्रिंट्स, ऐसा कुछ नहीं होगा। जैसे आधार कार्ड में फिंगरप्रिंट लेते हैं और रेटिना का स्कैन करते हैं ना आइज़ में, आंखों में, ऐसा कुछ नहीं होगा। नो बायोमेट्रिक और नो डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर वो मांगे आपसे फिर भी आप मना कर सकते हो, कोई नेसेसरी नहीं है। जो आप बताओगे वही सही है, जो आपने इन्फॉर्मेशन भरी है ऑनलाइन उसी के बेस पे। अब National Population Register है क्या जी? ये एक रजिस्टर है, एक रजिस्टर ही है जी, मतलब उस चीज़ में क्या है, यूजुअल रेजिडेंट है कंट्री में, वो बस रजिस्टर होते हैं, आपका नाम लिखा होगा, इस जितने भी निवासी रहते हैं हमारे कंट्री में उन सबका नाम लिखा हुआ है इस रजिस्टर में। अब ये ऑनलाइन मोड पे होगा, ऑनलाइन सबका नाम होगा। इससे क्या है, ये लोकल लेवल पे, विलेज लेवल पे, सब टाउन, सब डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या नेशनल लेवल पे क्रिएट किया जाता है। और एक एक्ट है हमारा सिटीजनशिप एक्ट 1955 का, उसके अंतर्गत ये क्रिएट किया जाता है। इसमें जी रूल्स है एक citizenship registration of citizens and issue of national identity card rules 2003 के, 2003 के रूल्स है। तो इसके रिगार्डिंग इनके थ्रू पावर मिलती है जी, ये सेंसस कंडक्ट की जाती है जो ये मैंडेटरी है जी, मतलब अनिवार्य है कि हर जो एवरी यूजुअल रेजिडेंट रहता है इंडिया में उसको रजिस्टर करना है एन, एन पी आर में। जो भी मान लो निवासी रहता है ना इंडिया में, चाहे सिटीजन हो या नॉन सिटीजन, उस सबको रजिस्टर कराना ये अनिवार्य है, मैंडेटरी है, कराना ही कराना जी। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि जो एवरी यूजुअल रेजिडेंट है हमारी कंट्री में उसका डेटाबेस हो जी कंट्री के पास। मान लो कोई स्कीम चलानी है, योजना चलानी है, तो गवर्नमेंट क्या है उसके बेस पे योजना चला सकती है कि इतने पुअर पीपल, इतने लोग हैं जी यहाँ पे, इतने इनके पास चीज़ें हैं, तो ये सारी डिटेल होगी कि जनसंख्या इतनी है कि इसको मेंटेन कैसे किया जाए, तो सारी डिटेल होंगी जी किसके पास, गवर्नमेंट के पास। तो ये एनपीआर जो किया गया था फर्स्ट कलेक्टेड 2010 में किया गया था, जो National Population Register है 2010 में किया गया, उसके बाद 2015 में इसको अपडेट किया गया और फिर अब ये किया जा रहा है 2021 में। अब यूजुअल रेजिडेंट कौन होता है जी? यूजुअल रेजिडेंट वो होता है जैसे मान लो कोई सिक्स महीने से रह रहा है, मान लो अब काउंटिंग हो रही है, अब से छः महीने पहले से इंडिया में रह रहा है, या फिर अगले छः महीने तक वो रहने वाला है, छः महीने या छः महीने से ज़्यादा, समझ गए, उसे बोलते हैं usual resident. A resident who has resided in a local area for the past six month or more, और person who intends to reside in that area for next six month or more, मतलब छः महीने से ज़्यादा रहने वाला है या छः महीने से रह रहा है, उसे बोलते हैं यूजुअल रेजिडेंट। अब ये आप ग्राफ देख सकते हो जी, यहाँ पे टेबल, ये टेबल में देखो यही लिखा है जो हमने पढ़ा है। टेबल में क्या लिखा है कि एनपीआर क्या होगा, असम को छोड़ के सारी कंट्री में ये एनपीआर रजिस्टर होगा, एक्सक्लूडिंग असम, असम में रजिस्टर नहीं होगा जी, समझ रहे हो, यूजुअल रेजिडेंट का। और इसमें कोई identity card, Aadhaar, passport, driving licence, voter card कोई सी भी जरूरत नहीं है, सिर्फ पैन कार्ड की डिटेल भी बिल्कुल कुछ भी नहीं, ये सब वॉलंटरी, आप देना चाहो तो दे दोगे, नहीं तो कोई ज़रूरी भी नहीं है। और यूजुअल रेजिडेंट क्या होते हैं हमने जान लिया इसमें सब, और इसमें कोई डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई बायोमेट्रिक की ज़रूरत है। और ये पहले 2010 में किया गया था, जब 2011 की सेंसस हुई थी उससे पहले। तो अब चलते हैं जी नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या है जी, इसे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा Kathakali Maestro Guru Chemancheri Kunhiraman Nair, ये अभी न्यूज़ में है, समझ गए, न्यूज़ में है ये। आप देखो क्यों न्यूज़ में है, पहले इनका फोटो देखो, इमेज ये है जी, चेमनचेरी कुन्हीरमन नायर, ये कथकली परफॉर्म करते हैं जी। कथकली डांस है जी, क्लासिकल डांस कथकली केरल का, इसके बारे में भी डिटेल से पढ़ेंगे हम। तो इनके बारे में पहले पढ़ते हैं जी। ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इनकी मृत्यु हो गई जी, डाइड, नायर डाइड हो गए जी at the age of 105, 105 साल की उम्र में मर गए जी केरल के कोझिकोड में, इसलिए न्यूज़ में है जी ये। ये कथकली परफॉर्म करते हैं जी जी कथकली केरल का डांस है जी, क्लासिकल डांस है इंडिया के। कुल आठ डांस है जी क्लासिकल डांस, उनको देखेंगे कौन कौन से एट क्लासिकल डांस है हमारे। ये कई बार क्वेश्चन पूछा चुका चुका है UPSC में, किसी भी एग्जाम में, पीसीएस के एग्जाम में तो पूछते ही हैं, UPSC में भी कई बार पूछा जा चुका है। तो ये गुरु चेमनचेरी कुन्हीहरन नायर का जन्म कब होता है जी? सिक्सटीन जून नाइनटीन सिक्सटीन को होता है। और ये कोझिकोड स्कूल है जी कथकली का, ये केरल में, वहाँ से क्या है स्टडी करते हैं जी कथकली के बारे में। और ये स्पेशलाइज थे कलाडी कोडन स्टाइल में। देखो जी कथकली के तीन स्टाइल हैं, मतलब तीन कैटेगरी हैं कथकली डांस करने की, उनमें से ये को, कोलाडी कोडन स्टाइल में परफॉर्म करते थे। और दो कैटेगरी कौन कौन सी है जी? स्टाइल का मतलब होता है जी शैली, एक कैटेगरी है, मतलब तीन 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 तरीके से कथकली को परफॉर्म किया जाता है। तो ये कोलाडी कोडन स्टाइल में करते थे। दूसरी अलग कैटेगरी है जी वटाथू और कपिलांग कपिलांगुडू कपिलिंगाडू कपिलिंगाडू और वेटाथू, केरल के नाम है जी, खुद ही प्रोनाउंस कर लो आप। तो ये दो हैं जी। तो ये जो कलाडी कोडन स्टाइल था ये किसने क्रिएट किया था? ये चाथू पैनिकर आसान ने क्रिएट किया था, समझ गए।
तो ये कोलडी कोडन शैली किसने क्रिएट की थी? चाथू पनिकर आसान ने। और तीन जो इसके मेजर स्टाइल हैं वो देख चुके हैं हम, वटाथू और कपिलंगाडू। अब ये कोलाडी कोडन स्टाइल है, ये इक्वल इंपॉर्टेंस देता है इसके थ्री एस्पेक्ट को। कथकली में तीन एस्पेक्ट होते हैं जी, एक नृत्य, नृत्य और नाट्य। नृत्य का मतलब है डांस मूवमेंट, जो डांस की मूवमेंट होती है, और नृत्य का मतलब है कि जो एक्सप्रेशन होते हैं ना, मुद्रा, गेस्चर, जैसे हाथ के गेस्चर हो गए जी, हाथ कैसे करना डांस करते हुए, फेस की एक्सप्रेशन कैसी होती है, वो नृत्य में आते हैं। और नाट्य में क्या आता है जी? नाट्य में आता है dramatic element of dance, dance के ड्रामेटिक एलिमेंट, जैसे मान लो किसी को इमिटेशन कर रहे हो, किसी की कॉपी कर रहे हो जी इसमें, तो वो सारा इसमें आता है नाट्य में। मतलब मतलब जैसे जी आप मान लो कृष्णा राधा पे कुछ डांस कर रहे हो तो उसको कैसे कॉपी कर रहे हो, वो सब नाट्य में आता है, ड्रामा एक तरह से। तो his one of the most popular portrayal on stage is that Lord Krishna and Sudama. जो कथकली का जो डांस था जी मेन, ये लॉर्ड कृष्णा और सुदामा पे परफॉर्मेंस है मेन इसका। इसे केरल में बोलते हैं जी, सदर्न इंडिया में कुचेला, जो लॉर्ड कृष्णा और सुदामा पे ये परफॉर्मेंस होती है। अब अवार्ड जो गुरु चेमनचेरी है जी, इनको अवार्ड भी मिल चुका है, कौन सा? पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है 2017 में। अब ये अवार्ड मिला नहीं मिला ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, आप केरल पीसीएस की तैयारी कर रहे हो उसमें पूछा जा सकता है। अब UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है जी कथकली। ये कथकली क्या है? ये डांस फॉर्म, इसे पढ़ते हैं जी। ये कथकली देखो ऐसे परफॉर्म किया जाता है, ये कुछ बहुत ही ज़्यादा मेकअप किया जाता है इसमें, देख रहे हो आप मेकअप, और ये पूरा मुकुट वगैरह, ये इसकी ड्रेस वगैरह सारा। ये Kathakali dance eight classical dance में से एक है जी इंडिया के, एट क्लासिकल डांस है, आठ। इसमें क्या है, डांस, म्यूजिक, एक्टिंग सब होती है इसमें। ड्रामेटाइजेशन ऑफ स्टोरीज, स्टोरीज वगैरह डिपिक्ट की जाती हैं, दिखाई जाती हैं। इसमें किंग्स, गॉड और डेमन्स वगैरह के बारे में, किंग्स मतलब राजा, गॉड्स भगवान, और डेमन्स एविल्स, जो मतलब वो होता है ना, एव, क्या बोलते हैं डेमन्स को, अरे भूल गए यार, डेमन्स एक तरह से राक्षस बोल सकते हो आप, राक्षस। तो इनके बारे में पूरा मतलब जैसे वो होते हैं ना विलन होते हैं फिल्म में, ये हीरो होता है, तो किंग और गॉड्स मतलब हीरो हो गए, डेमन्स मतलब विलन हो गए, एक तरह से ऐसे समझ सकते हो आप। कथकली में जी हैवी मेकअप होता है, ऑलरेडी हमने देख ही लिया, बहुत सारा मेकअप होता है। और इसका कॉस्ट्यूम स्टनिंग कॉस्ट्यूम होता है, जिसमें मास्क होता है, ह्यूज स्कर्ट होते हैं, बिग हेड ड्रेस होती है, इसमें डिफरेंट फेशियल कलर होते हैं, कि मतलब फेस पे बहुत सारे डिफरेंट कलर होते हैं, जैसे ग्रीन कलर हो गया जी। ग्रीन कलर क्या शो करता है? नोबिलिटी को। नोबिलिटी का मतलब है कि ये कुलीन वर्ग से, मतलब रिच पीपल या बहुत ही अच्छी प्रेस्टीज है इसकी समाज में। और ब्लैक का मतलब होता है कलर का वीकेडनेस, बहुत ही कमज़ोर है जी ये। रेड पैचेज होते हैं, रेड पैचेज का मतलब है रॉयल्टी एंड इविल, ये इसको शो करता है। अब एट डांस कौन कौन से हैं इंडिया में क्लासिकल डांस, ये एक बार देख लो जी। भरतनाट्यम है ये कहाँ का? तमिलनाडु का। कथक है ये कहाँ का? नॉर्थ इंडिया। कहाँ का? यूपी का, नॉर्थ इंडिया में।
ये जी कथकली ये कहाँ का? केरल का। मोहिनीअट्टम केरल का, ये दोनों केरल के याद रखने हैं। कुचिपुड़ी है जी कहाँ की? आंध्र प्रदेश की। उड़ीसी उड़ीसा में, सतरिया असम में, मणिपुरी मणिपुर का। तो ये एट डांस आपको याद रखने हैं, सिर्फ इतना ही पूछा जाता है कि भरतनाट्यम कहाँ से है, कथक कहाँ से है, इतना ही पूछा जाता है अगर पीसीएस का एग्जाम दे रहे हो तो, समझ गए। अब ये Kenya-Somalia Dispute क्या है, नेक्स्ट टॉपिक है जी अपना। केनिया जी, ये कन्या नहीं है, Kenya, Kenya-Somalia Dispute. Kenya क्या है, अभी आईसीजे ने डिसीजन दिया, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की प्रोसीडिंग हो रही थी जी, मीटिंग चल रही थी, उसमें केनिया ने पार्टिसिपेट करने से इनकार कर दिया, डिक्लाइन कर दिया। क्यों? क्योंकि सोमालिया और केनिया का बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है, मतलब सीमा को लेकर विवाद चल रहा है। पहले आप ये देखो जी, इनका दोनों मैप देखो, ये केनिया और ये सोमालिया है कहाँ पे, ये देखो आप, ये है जी आपका अफ्रीका का मैप, यहाँ पे देख रहे हो ना, ये केनिया और ये सोमालिया है। अब ये बड़े मैप में देखो, अब क्या डिस्प्यूट है इसमें ही समझ लो आप। सोमालिया ये तो ये बॉर्डर एरिया आ रहा है ना, बॉर्डर, ये इसकी लाइन आ रही है, समझ गए, ये लाइन आ रही है, ये लाइन इधर सीधी ये जा रही है कि सोमालिया बोलता है कि हमारा जो ओशियन में बॉर्डर है ना, इस लाइन के अकॉर्डिंग होना चाहिए, समझ गए। देखो जो लाइन आ रही है ना, इस डायरेक्शन में ही होना चाहिए। देखो जब केनिया का यहाँ बॉर्डर है, ओशियन पे भी तो कुछ उसका हक होता है कंट्री का, जो समुद्र होते हैं, यहाँ पे तो समुद्र है, इंडियन ओशियन है। तो ये कहता है सोमालिया, जिस डायरेक्शन में ये बॉर्डर जा रहा है उस डायरेक्शन में ये एरिया सोमालिया का होना चाहिए ओशियन में। लेकिन ये केनिया क्या बोलता है फिर, केनिया बोलता है कि जो बॉर्डर की डायरेक्शन है, ये बॉर्डर यहाँ पे ख़त्म होता है, ये इक्वेटर के पैरेलल होना चाहिए। इक्वेटर लाइन ऐसे जा रही है सीधी, तो ये बॉर्डर लाइन यहाँ पे होना चाहिए, तो इससे ऊपर सोमालिया का ओशियन पे हक होना चाहिए और इससे नीचे केनिया का होना चाहिए, ये कहना है। अब इस एरिया के बीच में डिस्प्यूट है जी, ये एरिया जो समझ गए, ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये इसके बीच में ये ट्रायंगल बन गया, इसके बीच में डिस्प्यूट है, क्योंकि यहाँ पे ऑयल रिजर्व वगैरह, डिपॉजिट वगैरह, मिनरल वगैरह बहुत पाए जाते हैं। तो ये चाहते हैं, इसका केनिया चाहता है यहाँ एक बॉर्डर हो, ये चाह रहा है इस लाइन पे बॉर्डर हो, पहले दोनों की अलग अलग सोच है जी। इसी पे बॉर्डर चल रहा है यहीं पे, ये सारा इसी में जी। सोमालिया का स्टैंड क्या हमने देख लिया, सोमालिया चाहता है कि जो लैंड बॉर्डर की लाइन है सीधी वो होनी चाहिए सीधी ओशियन में, इंडियन ओशन में। और केनिया का स्टैंड क्या है कि maritime border parallel to equator होना चाहिए। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है जी डिस्प्यूट एरिया की, मतलब एक ट्रायंगल बनता है लगभग 1.6 लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है जी, जो मिनरल्स में रिजर्व में यहाँ पे रिच है, बहुत ज़्यादा मिनरल्स ऑयल गैस डिपॉजिट पाए जाते हैं, ऐसा माना जाता है यहाँ पे। अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या है इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं जी। ये प्रिंसिपल ऑर्गन है जी किसका, यूनाइटेड नेशन का। इसे 1945 में बनाया गया था आईसीजे को।
ये इसकी वर्किंग स्टार्ट हुई थी जी 1946 से। ये प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गन है, आपको जैसे पता होगा कि यूनाइटेड नेशन के कितने ऑर्गन है, सिक्स ऑर्गन है, सिक्स सिक्स अंग और बहुत सारी स्पेशलाइज एजेंसी है, तो उनमें से एक है आईसीजे। इसका, इसे पीस पैलेस भी बोलते हैं जी, क्योंकि यहाँ पे इसका जो हेडक्वार्टर है नीदरलैंड में, नीदरलैंड यूरोप में एक कंट्री है, उसकी हैग कैपिटल है, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है आईसीजे का। ये डिस्प्यूट का सेटलमेंट करता है किसी स्टेट पार्टी के बीच में और एडवाइजरी ओपिनियन देता है कि ताकि दो कंट्रीज के बीच में डिस्प्यूट है उसको सॉल्व किया जा सके। जो इसकी रूलिंग होती है, मान लो जो डिसीजन दे दिया बाइंडिंग होता है, बाइंडिंग का मतलब बाध्यकारी। लेकिन इस कोर्ट के पास कोई भी नो इन्फोर्समेंट पावर, कोई भी इन्फोर्समेंट पावर नहीं है। मान लो इसके रूल को कोई ना माने तो कोई मतलब ही कोई सजा वजा तो देगा नहीं जी। इसमें क्या मान लो बाइंडिंग का मतलब बाध्यकारी है, मानना पड़ेगा, हाँ कहने के लिए बाइंडिंग है जी, लेकिन मान लो कोई कंट्री फॉलो नहीं करती है तो कोई इन्फोर्समेंट पावर नहीं है कि उस पर कोई सजा वजा दी जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है। बस क्या है, पूरे इंटरनेशनल लेवल पे उसकी किरकिरी हो जाती है, एक तरह से उसका डिसरेस्पेक्ट होता है कि भाई इसने यूनाइटेड नेशन के जो रूलिंग है वो नहीं मानी। तो इसमें इतना ही था जी आज के टॉपिक। अब चलते हैं हम क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ऑपरेशन क्लीन आर्ट। ये बहुत पहले हमने न्यूज़ में पढ़ा था जी, करंट अफेयर में। ये बताना है कि इनिशिएटिव किसका है ऑपरेशन क्लीन आर्ट। सीसीआरटी का है क्या, centre for cultural resource training, ministry of environment forest climate change का, world wild life crime control bureau का, या None Of The Above. बताओ जी किसका है। देखो जी इसका सही ऑप्शन है C, wild life crime control bureau का है। ये मोंगूज होते हैं ना, मोंगूज, उनको बचाने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए ऑपरेशन चलाया। मोंगूज क्या होते हैं जी, ये होते हैं मोंगूज, देख लो मोंगूज, समझ गए मोंगूज। इसे बहुत जगह पे न्योड़ा भी बोलते हैं, न्योड़ा पता हो या पता होगा आपको। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्रू नेट मशीन्स। ये ट्रू नेट जो मैकेनिज्म है या मशीन्स है ट्रू नेट, ये रिसेंटली न्यूज़ में था जी। ये किस लिए काम आता है, किस लिए टेस्ट किया जाता है कोविड नाइन्टीन का, ट्यूबरकुलोसिस का, एचआईवी का, किस किस का टेस्ट किया जा सकता है ट्रू नेट के जरिए, ये बताना है आपको। आपका फर्स्ट है जी one only, one two, one three, one two three all. बताओ जी किस किस का टेस्ट के लिए यूज हो सकता है ट्रू नेट। इसका आंसर है जी all of the above. Covid nineteen के लिए भी यूज हो सकता है और आपका ट्यूबरकुलोसिस के लिए भी यूज हो सकता है और एचआईवी के लिए भी। तो आंसर डी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। Access to bare necessities are a sine qua non to live. Sine qua non को मतलब है जी असेंशियल, जरूरी, टू लिव डिसेंट लाइफ। ये कह रहा है कि बेयर नेसेसिटीज होती है ना, जो मतलब जीने के लिए आवश्यक जो ज़रूरत होती है, वो डिसेंट लाइफ जीने के लिए, मतलब अच्छी शालीन ज़िंदगी जीने के लिए ज़रूरी होती हैं sine qua non. In order to improve access to bare necessities the successive government have launch the following scheme. जो बेयर नेसेसिटीज़ हैं जी, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं लाइफ के जीवन जीने के लिए हर मनुष्य के लिए, इनके लिए गवर्नमेंट ने कौन कौन से स्कीम लॉन्च की हैं ताकि लोगों की जो आवश्यक ज़रूरतें हैं वो पूरा हों। तो ये बताना है कौन कौन सी स्कीम लॉन्च की हैं। आपके ऑप्शन देखने से पहले पहले ऑप्शन पढ़ो तो सही। एक है जी स्वच्छ भारत मिशन क्या लॉन्च किया बेयर नेसेसिटीज को पूरा करने के लिए। नेक्स्ट है national rural drinking water programme, Pradhan Mantri Awas Yojana, Saubhagya scheme या उज्ज्वला योजना। बताओ जी, ये बेयर नेसेसिटीज होती हैं जो आवश्यक जरूरतें होती हैं उनको पूरा करती है क्या scheme? One two three four, one two three five, two three four five या all of the above. D answer correct है जी, ऑल ऑफ द अबव। सारी बेयर नेसेसिटीज हैं जो, क्योंकि जो उज्ज्वला योजना किस लिए, गैस का कनेक्शन के लिए, सौभाग्य बिजली के लिए, प्रधानमंत्री आवास योजना घर देगी, ड्रिंकिंग वाटर ये देगी, स्वच्छ भारत आपको क्लीनलीनेस प्रोवाइड करेगी, अच्छा वातावरण, तो सारी बेयर नेसेसिटीज को पूरा करती हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। Consider the following statement regarding national cooperative development corporation. आपको कुछ स्टेटमेंट दी हुई है जी, करेक्ट बताना आपको कौन सी है। National cooperative development corporation is the apex financing organisation of ministry of commerce and industry. जो N C D C है minister of commerce and industry के अंडर काम करती है क्या? ये एक स्टेचुटरी कॉर्पोरेशन है set up under the act of Indian parliament. ये सांविधिक संस्था है क्या? N C D C carries out plan and promoting programmes for production, processing, marketing, storage, export and import of agriculture product. जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट होते हैं जो उनकी प्रोसेसिंग वगैरह, एक्सपोर्ट, आयात निर्यात कैसे करना, मार्केटिंग कैसे करनी है, सारे प्रोग्राम प्लानिंग ये बनाती है क्या एनसीडीसी? आपके ऑप्शन है जी one two one three two three all of the above. देखो जी पहला बिल्कुल गलत है क्योंकि ये कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के अंदर नहीं बल्कि एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है। तो पहला जहाँ जहाँ पे काट दो, आपका आंसर आ गया जी सी। सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है जी कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. कुछ स्टेटमेंट दी हुई है जी, आपको कंसिडर करना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन सी है। फर्स्ट बोल रही है it requires, it requires presidential assent for states notifying the changing to OBC category. अगर मान लो किसी स्टेट को, राज्य को ओबीसी कैटेगरी में कुछ चेंज करना है, किसी कास्ट को बाहर निकालना है, किसी कास्ट को डालना है ओबीसी कैटेगरी में, तो प्रेसिडेंट की सहमति लेनी पड़ेगी, प्रेसिडेंट की असेंट लेनी पड़ेगी। According to Indira Sawhney judgment under no circumstances the centre can exceed, exceed fifty percent limit on reservation. देखो जी कैसी भी स्थिति आए, कोई भी सिचुएशन आ जाए कि सुप्रीम कोर्ट के साहनी जजमेंट के अनुसार सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है, कुछ भी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दे सकती किसी भी केस में। ये सेकंड स्टेटमेंट बोल रही है। थर्ड बोल रही है article sixteen of the constitution deals with the equality of opportunity in public employment. देखो जी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में समान अपॉर्चुनिटी मौका देता है आर्टिकल सिक्सटीन के अनुसार, तो ये क्या सही है क्या? One two one three T three या टू थ्री। देखो जी पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दूसरा भी सही नहीं है। क्यों नहीं है सही? इसलिए नहीं है क्योंकि आपको जैसे पता होगा ऐसे निकाल सकते हो आप। देखो तमिलनाडु में अभी सिक्सटी नाइन परसेंट रिजर्वेशन है जी, सिक्सटी नाइन परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट स्पेशल सर्कमस्टेंसेज में दी जा सकती है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, समझ गए? तो ये बिल्कुल गलत है स्टेटमेंट। दो जहाँ जहाँ पे काट दो, वन थ्री बिल्कुल सही है जी, तो आंसर हो जाएगा जी हमारा ए, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट जब भी ओबीसी की लिस्ट में चेंज करती है प्रेसिडेंट की असेंट लेना जरूरी है, रिक्वायर है। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट हमारा which of the following term have been not defined under constitution. Constitution में कौन सी जो टर्म दी हुई है डिफाइन नहीं है, परिभाषित नहीं है।
Procedure establish by law, union territory, agriculture income या सिक्योरिटीज और स्टॉक्स। बताओ जी कौन सी डिफाइन नहीं है। इसका ए करेक्ट आंसर है जी, प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ, ये डिफाइन नहीं है। यूनियन टेरिटरी फर्स्ट शेड्यूल में डिफाइन है जी, आर्टिकल में भी दी हुई है, एग्रीकल्चर इनकम भी डिफाइन है, सिक्योरिटी भी डिफाइन है जी। लेकिन प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ ये सुप्रीम कोर्ट ने डिफाइन किया था जी अपने डिसीजन में, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे डिफाइन नहीं है। चलते हैं जी नेक्स्ट पे। Which of the provision constitutes, which of the provision of the constitution provide the secular character of the Indian state. हमारे संविधान में कौन कौन से ऐसे प्रोविजन हैं जो धर्मनिरपेक्षता को प्रदर्शित करते हैं, सेकुलर को प्रोवाइड करते हैं, सेकुलरिज्म को, ये बताना आपको। करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है जी कौन सी है। आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है प्रियम्बल, प्रियम्बल में दिया गया है क्या? नेक्स्ट है preamble secures all the citizen India, all the citizen of India liberty of faith belief worship, ये प्रियम्बल में दिया गया है क्या? और ये सेकुलरिज्म को प्रमोट करता है क्या? सेकंड बोलिए no person shall be compelled to pay any taxes for the promotion of particular religion. किसी भी आदमी को कंपेल नहीं किया जाएगा, कंपेल का मतलब है फोर्स, किसी पे ये दबाव नहीं डाला जाएगा कि आप टैक्स भरिए किसी रिलीजन को प्रमोट करने के लिए। थर्ड बोला state shall endeavour to secure for all citizen a uniform civil code. State क्या है, ये प्रयत्न करेगा, एंडेवर का मतलब है प्रयत्न करेगा, एंडेवर कोशिश करेगा, ट्राई करेगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड हो सारे सिटीजन के लिए, मतलब सभी सिटीजन के लिए एक ही लॉ हो, ऐसा नहीं है हर धर्म के लिए अलग अलग लॉ हो। तो स्टेटमेंट बताना है जी one two two one three या one two three, all of the above correct है जी, डी आंसर सही है, सारे करेक्ट हैं, सारे सेकुलरिज्म को प्रमोट करते हैं। नेक्स्ट है जी directive principle of state policy resemble the instrument of instruction enumerated in, ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन से लिया गया था डायरेक्टिव प्रिंसिपल, और इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन कौन से एक्ट में दिया गया था ये बताना आपको। Government of India act 1918, objective resolution 1946, Montagu Chelmsford act 1919 या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का। बताओ जी कौन से एक्ट में दिया गया था? जी हाँ बिल्कुल सही, हमने पढ़ा था ये एक बार एक लेक्चर में, 1935 का एक्ट है, ये आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट दी हुई है जी, इनकरेक्ट बताना इस बार आपको, गलत statement. Original constitute constitution did not provide for the fundamental duty of the citizen. जो हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था ना, जब संविधान बना था, उसमें क्या है, फंडामेंटल ड्यूटी, जो मौलिक कर्तव्य हैं, फंडामेंटल ड्यूटी उसमें नहीं दी गई थी। Rights and duties of citizens are correlative and inseparable. जो हमारे अधिकार हैं और ड्यूटीज हैं, कर्तव्य हैं, वो कोरिलेटिव हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और उन्हें अलग नहीं किया जा सकता, इनसेपरेबल हैं। तो आपको इनकरेक्ट बताना जी गलत कौन सा है, पहला गलत, दूसरा गलत या दोनों गलत, या दोनों में से कोई सा भी गलत नहीं है। जी हाँ, दोनों में से कोई सा गलत नहीं है, डी, और हमें इनकरेक्ट बताना है, मतलब कोई सा भी गलत नहीं है, neither one neither neither one और नॉट टू, क्योंकि दोनों सही है। फंडामेंटल जो ड्यूटी है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से जोड़ी गई जी 1976 में, स्वर्ण सिंह कमेटी की रिपोर्ट के पे, रिकमेंडेशन पे। और राइट्स और ड्यूटीज कोरिलेटिव हैं जी और इनसेपरेबल हैं, ये भी करेक्ट है जी। चलते हैं नेक्स्ट पे और फाइनल क्वेश्चन है जी आज का।
Principle of absolute liability is considered by apex court is part of, ये बताना जो एब्सोल्यूट लाइबिलिटी का जो सिद्धांत है वो कौन से आर्टिकल में दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अनुसार। आर्टिकल 14 में, आर्टिकल 19 में, आर्टिकल 21 में, आर्टिकल 22 में। इसका सही जवाब है जी सी, आर्टिकल 21 में दिया है राइट, राइट टू लाइफ में कि प्रिंसिपल ऑफ एब्सोल्यूट लाइबिलिटी है, ये कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। तो आज के क्वेश्चन लास्ट था जी, और लास्ट क्वेश्चन के साथ हमारा लेक्चर भी फिनिश होता है।